अगर आपने कन्या उत्थान स्नातक योजना के लिए रजिस्ट्रेशन किया है, अगर आपका किसी भी कारण से रिजेक्ट हो चुका है, चाहे डोमिसाइल के कारण रिजेक्ट हुआ है या फिर आधार वेरिफिकेशन किसी भी कारण से रिजेक्ट हो गया है, या फिर आपका 15 दिन से ऊपर हो गया है लेकिन आपका वेरिफिकेशन नहीं हुआ, अभी पेंडिंग शो कर रहा है, तो आप क्या करना है इसके लिए। अगर आपका रिजेक्ट हो गया तो किस प्रकार से आपको सुधार करना है या आपको फिर से अप्लाई करना है, या फिर आपका कोई not combination का प्रॉब्लम आ रहा है लेकिन आपने यूनिवर्सिटी में सारा जमा कर दिया है डॉक्यूमेंट, लेकिन अभी तक आपका जो है इस लिस्ट में नाम नहीं चढ़ाया गया है या फिर कोई करेक्शन नहीं किया गया है, तो आप किस प्रकार से करेक्शन करेंगे और आपको डोमिसाइल कौन सा लगाना है, इससे रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरुआत करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप मेरे इस channel tech with Bittu पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे स्कॉलरशिप से रिलेटेड जब भी कोई वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा। तो चलिए हम बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपने आपका सारा फॉर्म वेरीफाई हो गया है, सारा स्टेटस वेरीफाई हो गया है, अगर आपका यूजर आईडी पासवर्ड नहीं आया है तो यूजर आईडी पासवर्ड आप कैसे मांगेंगे ये पहले आप जान लीजिए। इसके लिए आपको इस मेधा सॉफ्ट किसी वेबसाइट पर आना है, जैसे यहाँ स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखता है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको जो इस तरह का पेज खुलता है रजिस्ट्रेशन का, यहाँ पे आपको स्टूडेंट प्लस वाला ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे एक नया ऑप्शन ऐड कर दिया गया है, get user ID after verification. अगर आपका सारा वेरिफिकेशन हो गया है, अगर आपका यूजर आईडी पासवर्ड नहीं आया है तो आप जस्ट से 2 सेकेंड के अंदर में जो है आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड आप मंगा सकते हैं। तो आपका इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको अपना यूजर का रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे यूजर जो भी मोबाइल नंबर से आपने रजिस्टर किया था वो मोबाइल नंबर आपको डाल देना है। इसके बाद क्या करना है, आपको गेट यूजर आईडी पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसी समय आपके मोबाइल पर जो है यूजर आईडी पासवर्ड आपको भेज दिया जाता है। अगर आपका सारा वेरिफिकेशन नहीं होगा तो आपको इस तरह से दिख जाता है यहाँ पे कि please wait for some time for full verification. अगर आपका सारा चीज़ वेरीफाई नहीं हुआ होगा तो आपका इस तरह से शो करता है। अगर आपका सारा चीज़ वेरीफाई हो गया होगा तो हम यूजर आईडी पासवर्ड मंगाते हैं तो आपके मोबाइल पर जो है इंस्टेंट यूजर आईडी पासवर्ड चला जाता है। अगर आपका वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो आपका इस तरह से जो है शो करेगा। ये चीज़ आपने देख लिया है कि किस प्रकार से आप यूजर आईडी पासवर्ड मंगाएंगे। इसके बाद हम बात करते हैं आपका फॉर्म जो है डोमिसाइल के चलते रिजेक्ट हो चुका है या फिर किसी कारण से रिजेक्ट हो चुका है। जैसे मेरे पास एक स्टूडेंट का है, यहाँ दिया गया है, मैसेज आया है कि dear applicant, your applicant Snatak scholarship has been rejected due to invalid domicile detail, यानी इन डोमिसाइल का इनवैलिड डिटेल डालने के कारण जो इनका रिजेक्ट कर दिया गया। और यहाँ पर दिया गया kindly re apply on the portal education department Bihar government, यानी फिर से यहाँ पर कहा जा रहा है इसको जो है फिर से री अप्लाई करना है। तो क्या करना, अगर आपका कोई भी चीज़ प्रॉब्लम के कारण जो आपका रिजेक्ट कर दिया गया है तो आपको क्या करना है, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपको जल्द से जल्द आपको फिर से री अप्लाई कर देना है।
जैसा आपको मेधा सॉफ्ट की इसी वेबसाइट पे आना है, आने के बाद यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का रजिस्ट्रेशन का पेज आपको दिख जाएगा। जैसे मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन का पेज खुल गया है। चारों बॉक्स को आपको टिक करके जो जिस तरह से आप पहले अप्लाई किए थे, सेम उसी प्रोसेस से आपको जो इस फॉर्म को फाइनल अप्लाई कर देना है। फिर से अगर आपका कोई भी चीज़ Rejected है या मिसमैच हुआ है तो आपको अप्लाई कर देना है। अब हम बात करते हैं कि अगर आपका पेंडिंग जो है 15 दिन से ज़्यादा ऊपर हो गया, आपका कुछ सारा चीज़ें वेरी पेंडिंग ही दिख रहा है, तब आपको क्या करना है। मैं आपको बता दे रहा हूँ, 15 दिन से ऊपर जितने का भी स्टूडेंट का पेंडिंग है तो उन सभी का फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपको फिर से क्या करना है, अप्लाई कर देना है। आपका सारा स्टेटस अगर पेंडिंग दिख रहा है, 15 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, तो आपको फिर से री अप्लाई कर दीजिए। आपको इसी वेबसाइट से आपको अप्लाई कर देना है। अब हम बात करते हैं, यहाँ पे एक चीज़ का बारे में दिखा देता हूँ आपको। जैसे आपका कोई not combination का प्रॉब्लम आ रहा है और आपने यूनिवर्सिटी में दिए 5-10 दिन से ऊपर हो गए हैं, लेकिन आपका डाटा अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, तब इसके लिए आपको क्या करना है ये भी चीज़ आप जान लीजिए। इसके लिए क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। मैं NIC office गया था पटना, तो वहाँ बताया गया है कि अगर आपके यूनिवर्सिटी या कॉलेज के द्वारा जो है आनाकानी किया जा रहा है, जल्दी से डाटा अपडेट नहीं किया जा रहा, सुधार नहीं किया जा रहा है, तो आप यहाँ आकर अपडेट करा लीजिए। तो मैं गया था एक स्टूडेंट को वहाँ, तो वहाँ अपडेट कराया हूँ, तो एक दिन में ही अपडेट कर दिया गया है, इसलिए और बताया गया कि अपडेट करने के 24 घंटा बाद आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो वहाँ आप सबसे बढ़िया जो मैं बता दे रहा हूँ, अगर आपका कोई भी चीज़ में Rejected मतलब not combination का प्रॉब्लम आ रहा है या फिर कोई भी दिक्कत आ रहा है, तब आपको क्या करना है कि आपको NIC office Patna चले जाइए, वहाँ ये अपना ओरिजिनल मार्कशीट और एडमिट कार्ड लेकर जाएंगे, वहाँ पे सारा डिटेल जो है आपको अपडेट उसी समय कर दिया जाएगा और उसी समय कर दिया जाता है तो आप जो है तुरंत जो है आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपका इस तरह से यानी not combination का प्रॉब्लम आता है तो। अब बात करते हैं डोमिसाइल किस प्रकार वाला आपको अपलोड करना है, ये चीज़ मैं बता दे रहा हूँ। डोमिसाइल जो है आपको 2 साल से पहले ज़्यादा पुराना आपको अपलोड नहीं करना है, ये चीज़ आपको जानना है। डोमिसाइल जो भी आप अपलोड करेंगे आप ब्लॉक लेवल वाला ही अपलोड करेंगे, SDO level, DM level का नहीं करना है। यानी कि ब्लॉक लेवल से ऊपर जितने भी रेसिडेंस होते हैं, निवास प्रमाण पत्र होते हैं, उसको आपको अपलोड नहीं करना है, उस निवास प्रमाण पत्र को डालकर आपको अप्लाई नहीं करना है। जैसे मैं यहाँ पे एक निवास प्रमाण पत्र खोला हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में कुछ हाइड कर दिया हूँ, तो यहाँ देख रहे हैं कि ये हमारा जो 2023 का ही है। तो इस तरह का जो है आपको निवास प्रमाण पत्र अपलोड करना है। तो आपको ध्यान रहे अपलोड में करते समय आपको सबसे पहले सारा डिटेल मैच कर लेना है।
कि आपके जो आधार कार्ड में जो भी नाम है, डेट ऑफ बर्थ है या एड्रेस है, सेम वही डेट ऑफ बर्थ और मतलब नाम और एड्रेस जो है आपके डोमिसाइल में भी होना चाहिए। अगर जैसे यहाँ पर आपका वार्ड नंबर, विलेज वगैरह जो भी आपके निवास में है, सेम अगर आपके आधार कार्ड में है तो ही आपको लगाना है, नहीं तो आप फॉर्म लगा देंगे तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि फॉर्म को सुधार किस प्रकार करना है। तो मैं ये बता दे रहा हूँ कि अगर आपका रिजेक्ट हो गया है तो यहाँ पर आपको सुधार करने की कोई प्रक्रिया नहीं है, आपको जो है फिर से फॉर्म को री अप्लाई कर देना है, यानी आपको फिर से रजिस्ट्रेशन कर देना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको स्टूडेंट प्लस वाले ऑप्शन पर आएंगे, यहाँ पे आपको यहाँ दिख रहा है रजिस्ट्रेशन फॉर स्टूडेंट, इस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। डायरेक्टली आप इस पेज पे आके आपको फिर से अप्लाई कर लेना है। ये चीज़ आप ध्यान से रख लेना है, आपको अप्लाई कर देना है, आपको करेक्शन का कोई मौका नहीं मिलने वाला है। एनआईसी डिपार्टमेंट को द्वारा ये भी बताया गया था कि मैं जब गया हूँ आज तो वहाँ हमें बताया गया है कि डेट जो है आपको बढ़ने की संभावना है, तो आपका डेट बढ़ सकता है। तो आप जो है वहाँ पे आपको जो है अभी कंफर्म डेट समझना नहीं है कि आपका डेट बढ़ जाए, आपका 28 तक डेट है। अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है, अगर या अभी तक आपने फॉर्म को रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको जल्द से जल्द आप रजिस्ट्रेशन कर ले। अगर आपने पुराना रजिस्ट्रेशन निवास प्रमाण पत्र देते हैं तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए आप जो भी रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपका नया डोमिसाइल होना चाहिए, 2 साल के अंदर का होना चाहिए। 2 साल के पहले वाला अगर आप रेसिडेंस लगाते हैं तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अगर और भी कोई जानकारी पसंद, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर और भी कोई प्रॉब्लम आती है तो डायरेक्टली आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, डायरेक्टली आप वहां से आप कॉन्टैक्ट करके हमसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ।